धमतरी जिला में ट्रक और कार की भीरंग से कास और मा बेटी की मौके पर मौत हो गई वहीं बेटी गंभी रुप से गायल है गायल बेटी की लाज अस्पताल में चरा है चाला को मामूली चोटी आई है मामूला कीरे गाउन थाना चेतर का है जनकरी उसा 17 गस्त गुरुवार को रात करीब 11 बच कर 45 मट पर कार में निल्मा चोपड़ा उम्र 45 वर्ष उनका बेटा भबी चोपड़ा 12 वर्ष और बेटी मिका चोपड़ा तिनो धमतरी से नगरी के वज़ा रहे थे तिनो सुट कार करमांग सीजी सुन्य पांच एस चैतीन सुन्य सुन्य में सवार थे और अपने घर नगरी वबास्त लाउट रहे थे कार में ड्राइवर समें चार लोग रहे कार ग्राउंड सिया दही पहुँची तभी अन्रपूरा राइस मिल के पास नगरी तरप से आ रहे ट्रक करमांग सीजी सुन्य चार जेबी पांच साथ साथ चार ने उसे सामने से जबज़स तरिके स्टक करमा दिया हासे में कार बूरी तरिके से चतिगरस्त हो गई लोगों ने तुरंद पुलिस को सूचना दी जनकरी मिले पर मौके पहुची पुलिस ने कार सवार चारों को बहा निकला हासे में मान इल्मा और बेटे भव्य की मौके पर ही मौत हो गई पुलिस ने दोनों मां बेटे के प्रदीप स्री ने बताया कि हास एक बार ट्रक छोड़ का आरोपी ड्राइवर फरार हो गया जिसकी तलास की जा रही है ट्रक को जिब्द कर लिया गया है